हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं Metamorphosis में नागेंद्र फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं। और हमारी दो सीरीज़ साथ में चल रही है, एक है ग्रामर की सीरीज़ और दूसरी है हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश लिटरेचर, और जिसमें हम दोनों में one by one step wise video बना रहे हैं। और आज का वीडियो जो है वो प्रोनाउन, जो पिछला वीडियो था इंट्रोडक्ट, उसके आगे का वीडियो होने वाला है। और मैं फिर से आपको ये याद दिला दूं कि प्रोनाउन में मैंने इंट्रोडक्शन की बात की थी और पर्सनल प्रोनाउन के बारे में ख़ास बताया था, और ये बताया था कि प्रोनाउन कैसे आए। और पर्सनल प्रोनाउन जो है बेसिकली सबसे पहले आए हुए प्रोनाउन थे आई, ही, यू, वी, दे। और आज मैं एक इंटरेस्टिंग सेशन और देने वाला हूँ कि एक प्रोनाउन होता है जिसे हम कहते हैं इट। इट के छः यूज़ होते हैं। अगर वो छः के छः हम चैंपियन कर लें तो इट में कभी भी हमारी गलती नहीं होगी। तो कोशिश करूंगा कि इट और प्रोनाउन के सारे टाइप आपसे डिस्कस कर सकूं। तो चलिए कुछ बात करते हैं और शुरुआत करते हैं इसकी। अगर मैं आपसे कहूं, मैं सीधा आपको टाइप्स ऑफ प्रोनाउन में ले जा रहा हूं। अगर मैं आपसे कहूं कि hello everyone, this is a watch, और मैं आपको ये डेमोस्ट्रेट करने लग जाऊं सब जगह पे, या फिर मैं कहूं दिस इज ए पेन, या this is a book which I am going to show you, या फिर मैं कहूं कि these are some of the best mangoes from the best areas of India. तो आपको मैं कुछ ना कुछ जब डेमोस्ट्रेट करता हूं, आपने देखा होगा कभी जो डेमोस्ट्रेटर्स होते हैं या जो मार्केटिंग करते हैं वो आपको अपने नए प्रोडक्ट लॉन्च को जब दिखाते हैं तो अगर वो इंग्लिश में बोल रहे हैं तो वो एक शब्द का इस्तेमाल कर रहे हैं। अगर वो नज़दीक में है तो वो कहते हैं दिस इज़ ए पेन या दिस इज़ ए बुक, और अगर वो दूर रखा है तो दैट इज़ ए बुक। अगर वो बहुत सारी चीज़ें हैं, दीज आर सम मैंगोज, अगर वो दूर रखें दोज आर सम मैंगोज। जब भी मैं डेमोस्ट्रेट कर रहा हूं तो मैं कुछ शब्दों का सहारा ले रहा हूं, जैसे दिस, दैट, दीज, दोज. तो ये जो शब्द हैं जो डेमोस्ट्रेशन के वक्त हमारा काम करते हैं, इनको कहते हैं हम डेमोस्ट्रेटिव प्रोनाउन। तो ये दूसरा टाइप था, पर्सनल प्रोनाउन हम डिस्कस कर चुके हैं, और डेमोस्ट्रेटिव प्रोनाउन वो प्रोनाउन होते हैं जो कभी भी डेमोस्ट्रेशन के वक्त काम आते हैं। तो यहाँ पर आपने देखा कि सीधे दिस से स्टार्ट होता है और दिस नाउन की जगह लेता है तो वो प्रोनाउन हो गया, और हम सीधे बोलते हैं this is a good pen या please look at these mangoes, तो दीज फिर से प्रोनाउन हो गया। तो जहां पर भी हम डेमोस्ट्रेशन दे रहे हैं, कुछ प्रदर्शन कर रहे हैं, वहां पर जो वर्ड्स यूज होते हैं दिस दैट ऐसे दिखाते हैं इशारों से, वो सब डेमोस्ट्रेटिव प्रोनाउन में आएंगे। अब इसमें हम एग्जाम्पल कह सकते हैं कि I don't like this pen but I like that one, तो this pen, this is demonstrative pronoun और दैट भी एक डेमोस्ट्रेटिव प्रोनाउन है इसमें। तो अब हम चलते हैं दूसरे टाइप के प्रोनाउन में। एक और प्रोनाउन होता है, बड़ा इंटरेस्टिंग है वो भी। जैसे मैं आपसे कहूं कि हम जब प्रकाश की बात करते हैं फिजिक्स में, या हम शीशे के सामने खड़े होते हैं, तो हम कहते हैं कि हमारा रिफ्लेक्शन हम देख पाते हैं। क्यों? क्योंकि प्रकाश किरणें टकरा के हम तक हमारी इमेज को पहुंचाती हैं। ठीक वैसे ही अगर आप देखते हैं कि किसी जगह पे आप बहुत तेजी से चिल्लाएं तो reflection back of the sound होता है, रिफ्लेक्ट होती है साउंड, तो आपको अपनी ही प्रतिमूर्ति सुनाई देती है। अगर आप अपने ही पिक्चर को खुद में एनालाइज कर पाते हैं तो रिफ्लेक्शन ऑफ द मिरर है। अगर आप साउंड को सुन पाते हैं खुद की तो रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड है। ठीक है, अब बात करते हैं मैं इसको क्यों ला रहा हूं। अब अगर मुझे भाषा के अंदर कुछ ये बताना हो कि मैं अपने ही बारे में बात करना चाहता हूं कि मैंने ये, अब मैं अपनी इमेज को फिर ला रहा हूं, मैंने ये खुद किया, अब मैं अपने आप को खुद लेके आ रहा हूं, तो अपनी इमेज को लेके आ रहा हूं। तो यहां पर हम एक ऐसे प्रोनाउन को यूज करते हैं जिसका नाम रिफ्लेक्शन से ही बनता है, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन। ये रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन वो होते हैं जहां पर कोई भी जिससे भी शुरू होता है सेंटेंस वो खुद को ही रिफ्लेक्ट करता है। जैसे I did it myself, ठीक है, I did it myself, मैंने यह खुद किया, तो माई के साथ जो सेल्फ लग रहा है ये रिफ्लेक्सिव को दिखाता है। तो रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन को जो है आपको बहुत आसानी से ये समझ सकते हैं क्योंकि रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन में सेल्फ जरूर लगता है, और अगर वहां बहुवचन हो तो सेल्व्स हो जाता है, जैसे देमसेल्व्स। ही के केस में तो वो हिमसेल्फ रहेगा, एस ई एल एफ, लेकिन अगर दे हैं बहुत सारे हैं तो उसके केस में देमसेल्व्स हो जाएगा, S E L V S. तो they did it themselves, I did it myself, तो ये मुझ में खुद को मैं रिफ्लेक्ट करवा रहा हूं, तो इसे रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन कहते हैं। अब एक और चीज में आते हैं कि अगर मेरे पास कोई प्रोनाउन हो जिसमें आप जानते हैं कि कोई भी चीज रेसिप्रोकेट करती है तो इस एज, इस एंड में भी जाती है और इस एंड में भी, दोनों से उसका रिलेशन होता है। अब अगर मैं एक सेंटेंस कहूं कि they looked, they looked after each other, they looked after, looked after एक फ्रेजल वर्ब है और उसका मतलब है देख रेख करना या किसी को आ, अच्छी तरह से पालन पोषण करना या उसको, उसको पूरी तरह गार्जियनशिप देना। उन्होंने एक दूसरे की को लुक आफ्टर किया, यानी उन्होंने एक दूसरे के साथ गार्जियनशिप निभाई। तो अब यहां पर ये व्यक्ति जो है ये इसको देख रहा है और ये व्यक्ति इसे देख रहा है, तो दोनों एक दूसरे को रेसिप्रोकेट कर रहे हैं रिस्पॉन्सिबिलिटी को। तो यहां पर जो ईच अदर वर्ड है वो प्रोनाउन है, और ईच अदर वर्ड जब प्रोनाउन है तो ये रेसिप्रोकेट कर रहे हैं एक दूसरे को, इसे कहते हैं हम रेसिप्रोकल प्रोनाउन। तो हम कह सकते हैं, आ, कोई ये भी कह सकते हैं कि Tom and Harry looked look after each other, तो ये इसमें रेसिप्रोकेशन है दोनों का, तो रेसिप्रोकेटेड प्रोनाउन, रेसिप्रोकल प्रोनाउन। अब मान लिया मैं कहता हूं कि Who gave you this, किसी से प्रश्न पूछता हूं तुम्हें किसने दिया, तो आप कहते हैं कि ये मुझे किसी ने दिया, या somebody gave it to me. ये समबडी जो है, क्या आप इसकी इमेज बना सकते हैं? क्या आप बता सकते हैं समबडी कौन है? डेफिनेटली नहीं। अगर हम कहते हैं एनीबडी कैन डू दिस, क्या ये एनीबडी कोई भी इमेज को प्रोड्यूस कर सकता है हमारे सामने? नहीं। एनीथिंग, एनीवन, ये कोई भी नहीं होते जिनको हम एक साफ तौर पे इमेज बना सकें लैंग्वेज के अंदर। तो ये डेफिनेट कभी नहीं होते। Anyone, anybody, something, anything, few, both, many, nobody, no one, ये कभी भी हम बता नहीं सकते कि कौन है या कितना है। तो जब ये डेफिनेट नहीं है तो ये इंडेफिनिट है। तो जहां भी ये शब्द यूज होने वाले हैं वो इंडेफिनिट प्रोनाउन होगा। जैसे मैं कहूं कि, uh, somebody gave me this book, तो ये समबडी जो यहां पर है वो इंडेफिनिट प्रोनाउन है, ठीक है। Anyone can easily do this, तो ये एनीवन जो है यहां पर हमें कभी भी डेफिनेट नहीं है कि कौन व्यक्ति है, हम सिर्फ ये कह रहे हैं कि कोई भी इसे कर सकता है। तो कोई भी जो व्यक्ति है anyone, that is actually indefinite pronoun. तो इंडेफिनिट प्रोनाउन नेक्स्ट टाइप होता है इसका। इसके बाद हम आते हैं इंटेरोगेटिव प्रोनाउन। इंटेरोगेटिव प्रोनाउन की अगर हम बात करें तो ये काफी इंटरेस्टिंग है। जितने भी आपने कभी इंटेरोगेटिव का मतलब होता है प्रश्नवाचक वाक्य, और जितने भी आपने आज तक इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस या वर्ड्स पढ़े हैं तो आप उसमें जानते हैं कि कुछ डब्ल्यू एच वर्ड्स होते हैं, जैसे व्हाट, वाई, व्हेन, वेयर, ये सब डब्ल्यू एच वर्ड प्रश्नवाचक जो है शब्द कहे जाते हैं जिनसे हम प्रश्न पूछते हैं। तो जहां पर हमें डब्ल्यू एच वर्ड्स मिलते हैं जैसे हु, विच या फिर व्हाट, हुज, होम, इस तरीके के कुछ प्रश्न पूछने वाले इंटेरोगेटिव वर्ड्स मिलते हैं जो एक्चुअली प्रोनाउन का काम कर रहे होते हैं, क्योंकि वो Noun की जगह यूज किए जाते हैं एज ए सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट। तो वो होता है आपके लिए बेसिकली इंटेरोगेटिव प्रोनाउन। लेकिन यहां सबसे ज्यादा गौरतलब बात यह है कि पूछने वाली जो सबसे ज्यादा कंफ्यूजिंग चीज है, जिसमें ज्यादातर लोगों का कंफ्यूजन नहीं हटता, वो है कि हु को कब लगाएं और होम को कब लगाएं। तो इसमें मैंने एक रिसर्च की है और मैं आपको एक बहुत इजी तरीका बता सकता हूं हु एंड होम के बीच में डिफ-, डिफरेंशिएट करने का। इस तरीके को आप मेरी तरफ से एक ट्रिक मानिए जो आपको बहुत हेल्पफुल रहेगा। जैसे अगर आपको एक कभी भी एक कंफ्यूजन हो तो आप उस सेंटेंस को पूरा पढ़िए। जैसे एक सेंटेंस है who will come to the party, आप देखिए ये एक इंटेरोगेटिव प्रोनाउन है हु। अब आप देखना चाहते हैं कि यह सही है कि गलत है या इसमें एरर है, तो आप यहाँ पर पर्सनल प्रोनाउन से हु को रिप्लेस कर दीजिए। कोई भी पर्सनल प्रोनाउन उठाइए, चलिए आई उठा लेते हैं। तो who will come to the party में हु को करिए रिप्लेस और यहाँ पर रखिए आई को, तो हो जाएगा I will come to the party. तो इस सेंटेंस में कुछ भी अजीब नहीं है और ये सेंटेंस बहुत अच्छा सेंटेंस है जो पूरा मीनिंग दे रहा है। तो इसका मतलब हु का यूज यहाँ पर बिल्कुल सही है।
लेकिन अगर हम ये कहते कि अगर हमें पता करना हो कि ये हु या होम गलत है, तो फिर से एक और टेस्ट करते हैं, दूसरा सेंटेंस उठा, उठाते हैं, हुम डिड यू टेल। आपके पास एक सेंटेंस है हुम डिड यू टेल, और हुम डिड यू टेल में आप हुम को आप हटाइए और यहाँ पर कोई भी रखिए, मान लिया आई रख देते हैं, आई डिड यू टेल। क्या ये एक सही सेंटेंस लगता है? आई डिड यू टेल, हमने तो ऐसा सेंटेंस कभी नहीं सुना। तो ये एक सेंटेंस ऐसा है जो पूरे ग्रामेटिकल स्ट्रक्चर को खत्म कर देता है। तो इसका मतलब होम यहाँ पर गलत है, ठीक है। तो यहाँ पर आना चाहिए who did you tell, all right. तो इस तरीके से आप बहुत अच्छे तरीके से हु और होम को समझ सकते हैं, ठीक है। तो ये होते हैं आपके इंटेरोगेटिव प्रोनाउन। तो मैंने लगभग सारे प्रोनाउन बता दिए हैं, दो और बचे हैं जिसमें एक आता है रिलेटिव प्रोनाउन। और रिलेटिव प्रोनाउन में क्या होता है कि इसमें एक चीज का रिलेशन दूसरे से समझाया गया होता है। जैसे अगर मैं कहूं कि कोई भी चीज प्रीवियसली डिस्क्राइब है और उसका रेफरेंस दूसरी जगह आ रहा है, जैसे the table which sits in the hallway is used for correspondence. जो टेबल हॉल में बीच में रखी है या हॉल के रास्ते पर रखी है, वो आपसी बातचीत के लिए यूज की जाती है। या the car that crashed into the wall was blue, तो द कार ने हम ने से सेंटेंस हमने शुरू कर दिया, लेकिन इसका रेफरेंस एक वर्ड दे रहा है, वो है दैट। तो ये रिलेटिव प्रोनाउन होते हैं जो रिलेशंस को समझाते हैं। और अब अगर हम बात करें कि एक लास्ट प्रोनाउन की, तो उसको कहते हैं इंटेंसिव प्रोनाउन। इंटेंसिव प्रोनाउन वो प्रोनाउन है जिसमें कई लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि कहीं ये रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन तो नहीं। रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन तो वो हैं जो एक बार किसी चीज को रिफ्लेक्ट करेंगे, यानी सेल्फ लगा के। लेकिन जो इंटेंसिव प्रोनाउन होंगे वो किसी चीज में जोर डालेंगे, एम्फेसाइज करेंगे, एम्फेसाइज। तो अगर जोर डाल के बात कहनी है, जैसे I will do it myself, मैं ये खुद कर लूंगा, तो ये जोर डाल के कहने वाली बात है। We made this pie ourselves, ये समोसा हमने खुद बनाया। तो जहां खुद की बात कर रहे हैं, ये जोर डाल के बात हो रही है। लेकिन जैसे ही रिफ्लेक्सिव होगा वो कुछ और होगा, वो आपका रिफ्लेक्शन दे रहा होगा। जैसे आप अपनी बात को कर रहे होंगे वहां, ठीक है। I called these all people myself, इनको मैंने खुद बुलाया है, तो ये सिंपली आपका रिफ्लेक्शन दे रहा है, ठीक है। लेकिन जहां पे जोर डालना होगा, सेल्फ को यूज करना होगा, वहां इंटेंसिव प्रोनाउन होता है। तो इस तरीके से सारे टाइप के प्रोनाउन मैंने आपसे डिस्कस कर लिए। लेकिन मैंने आपको शुरू में कहा था कि मैं इट के यूज सिखाने वाला हूं। तो जी हाँ, इट एक ऐसा वर्ड है जो हर किसी को कंफ्यूज करता है, जिसमें आपको एक दो यूज आते हैं, लेकिन इसके होते हैं पूरे छह यूज। इन छह के छह यूज को मैं जल्दी जल्दी बता रहा हूं। नंबर एक जो आपको आता है, इट वहां पर यूज किया जाता है जहां एनिमल्स का केस हो। For example, I have a horse, It is quite beautiful horse. मेरे पास एक घोड़ा है। अब मैं दोबारा जब प्रोनाउन लाऊंगा, जैसे मैंने कहा था Noun के बदले प्रोनाउन, तो मैंने इट लगाया और एनिमल्स के साथ इट यूज होता है। ये पहला रूल है जो आपको भी आता है। दूसरा रूल है बेजान चीजों के लिए इट यूज होता है। जैसे वो कहते हैं I bought a pen, it is beautiful. मैं एक पेन लाया, वो बहुत सुंदर है। पेन को मैंने दोबारा बात करनी तो इट आ गया प्रोनाउन। तो ये बेजान चीजों के लिए भी हो गई बात। ये भी दोनों आपको आते हैं। अब जो चार आपको नहीं आते हैं वो सीखने हैं, उसी में गलतियां आती हैं। अब इसमें सबसे ज्यादा जो मैं कहता हूं, जो फेमस जैसे कह सकते हैं आप ब्लॉकबस्टर हिट सेंटेंस है जिसमें हमेशा एरर आती है, वो ये है। आपके पास एक सेंटेंस आएगा और उस सेंटेंस में आप में से 90% लोग इतना बड़ा क्रॉस लगा के आएंगे, कहेंगे लो हमें बता रहे हैं ये तो गलत सेंटेंस है। वो सेंटेंस क्या होगा मैं बताता हूं। I saw a child, it was playing. तुम कहोगे अरे पता चल गया, एरर तो इट में है, चाइल्ड के साथ इट लगाएगा, अरे इट में एरर कर दी और आप खुश हो गए। लेकिन चाइल्ड के साथ इट आता है, तो आप इसको याद रखिए कि जब किसी भी चाइल्ड का जिक्र हो और उस बच्चे के बारे में जेंडर का कुछ पता ना हो, जैसे आपने कहा आई सॉ ए चाइल्ड, अब आपको जेंडर नहीं पता इस बच्चे का, तो वहां पर इट यूज किया जाता है। When gender is not defined in case of a child we always use it. तो ये बिल्कुल सही सेंटेंस है, I saw a child, it was playing. तो आप इसमें इट में गलत मत करके आना, ये बिल्कुल सही है और हम इसीलिए गलती कर जाते हैं। अब हो गए तीन केस। चौथा केस फटाफट। चौथे केस में ये होता है कि आप अगर कोई चीज को यहां पर जोर डाल के कहना चाहते हैं, एम्फेसाइज करना चाहते हैं, आपके दोस्त ने कहा अरे आओ कभी हमारे शहर दिल्ली, तो आपने एकदम जोर दे के कहा अरे भाई साहब रहने दो, ये तुम्हारी ही दिल्ली थी जहां पर हम। आपके किसी दोस्त ने कहा कि आइए शहर हमारे शहर दिल्ली में, दिल वालों की दिल्ली में, तो आपने कहा भाई साहब माफ करिए, ये तुम्हारी ही दिल्ली थी। अब आपका जोर डालना देखिए, आप कह रहे हैं ये तुम्हारी ही दिल्ली थी, ये दिल्ली ही थी जहां पर मेरा पहली बार रेलवे स्टेशन में उतरते ही पर्स साफ हो गया, जेब कट गई। तो ये जोर डाल के बोलना ये तुम्हारी ही दिल्ली थी, इसमें भी इट यूज किया जाता है। तो कैसे देखिए दिखाता हूं। इट इज इन दिल्ली या it is in your Delhi that some pickpocket picked my purse during the first visit. ठीक है, तो यहां पर मैं जोर डाल के कहता हूं ये तुम्हारी ही दिल्ली थी या ये वो दिल्ली ही थी जहां मेरा पर्स पहली विजिट में ही कट गया। तो ये है चौथा यूज। और पांचवा यूज होता है, जो पांचवा यूज होता है उसको हम कह सकते हैं कि वो यूज आता है जब हम सीजन की बात करते हैं, मौसम की बात। जब भी हम मौसमों की बात करें तो इट यूज होता है। जैसे आपने सुना होगा, कविताओं में सुना होगा या लिखते हो, इट इज समर, It is rainy season, it is spring. तो इट हमेशा सीजन्स में यूज किया जाता है। और लास्ट जो छठा है इट का यूज, वो है कि इट कोटेशंस या किसी प्रोवर्ब के डिस्क्रिप्शन में भी यूज किया जाता है। जैसे हम कहेंगे honesty is the best policy, ये एक कोट है मान लिया या कोई स्टेटमेंट है, तो हम कॉमा या सेमी कॉलन लगाने के बाद कह सकते हैं it is a, it is a true saying. तो मैंने जो पूरे कोटेशन था उसको, अ, पूरा इंडिकेट करने के लिए इट का यूज किया गया, ठीक है। या मैं इसको स्टार्ट में भी कर सकता हूं, it is a good saying that honesty is the best policy. तो इट प्रोवर्ब और कोटेशंस का जिक्र करते वक्त भी यूज होता है। तो अगर आपने छह ये इट के यूज सीख लिए तो समझ लीजिए कि आप इट में कभी कोई गलती करके आने वाले नहीं हैं। तो दो तो आपको आते थे, चार और ऐड कर लीजिएगा, और इस तरीके से ही आप मेरे प्रोनाउंस के अगली सीरीज में आइएगा, जिसमें मैं प्रोनाउंस के पूरे एरर्स बताने वाला हूं और वन बाय वन हम एरर्स को सॉल्व करने वाले हैं और बताऊंगा कि कैसे एरर को ब्रेक किया जाता है। तो सुनते और देखते रहिए Metamorphosis और जुड़े रहिए, और लोगों को भी इसके लिए जो है आप एनकरेज कीजिए, क्योंकि हम लोग बहुत मेहनत करते हैं, रिसर्च करते हैं और आप लोगों के लिए मटेरियल लाते हैं। थोड़ा देर ज़रूर हो जाती है, लेकिन जब भी लाते हैं कुछ सही निकाल के लाने की कोशिश करते हैं। तो आप, आप ज़रूर इसको सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट करना मत भूलिएगा, क्योंकि आपके कमेंट से मुझे ऊर्जा मिलती है and your comment is my inspiration. Please never forget that. And you people have showered upon me a lot of love, tons of love, and I hope that you will keep doing that in Metamorphosis. Batch चल रहे हैं एलटी के, लेक्चरर के और भी चीज़ों के, जिनको ऑफलाइन बैच में आना हो वो मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। और जल्दी बहुत सारे कोर्स मैं लॉन्च करने वाला हूँ, तो आ, अगली बार जो मैं वीडियो लाऊंगा, एक तो आपके लिए ले, लेके आने वाला हूँ प्रोनाउन के एरर्स, और उसके बाद लिटरेचर का भी वीडियो चौसर एज, जो अगला नेक्स्ट वीडियो के बाद। तो मिलते हैं आपसे दोस्तों। Thank you, have a nice day.